हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात पढ़ेंगे, जिसका नाम है एनिमेटेड फिल्मों का इतिहास। पिताजी पिताजी, हमारी वार्षिक परीक्षा का परिणाम आ गया। परीक्षा यानी इम्तिहान। मैंने कक्षा में दूसरा स्थान पाया है तथा दीदी ने पहला। अब आप अपने वायदे के अनुसार हमें फिल्म दिखाने ले चलिए। दस वर्षीय प्रखर ने दफ्तर से घर लौटे अपने पिता को खुशी से झूमते हुए बताया। दफ्तर यानी कार्यालय जहाँ पर काम करते हैं। तो प्रखर ने खुशी से झूमते हुए अपने पिता को बताया कि मैंने कक्षा में दूसरा स्थान प्राप्त किया है और दीदी ने पहला। अब आपने वादा किया था कि हम अच्छा परीक्षा में रिजल्ट लाएंगे तो आप हमें घुमाने ले जाएंगे। पिताजी ने कहा, शाबाश, तुमने तो कमाल कर दिया। अब यह बताओ कि कौन सी फिल्म देखनी है? पिताजी ने पूछा। अवतार, प्रखर तपाक से बोला। यह बहुत ही अच्छी एनिमेशन फिल्म है। अवतार, प्रखर तपाक से बोला, यह बहुत ही अच्छी एनिमेटेड फिल्म है। तभी दरवाजे पर घंटी बजी। प्रखर ने दरवाज़ा खोला। पड़ोस में रहने वाले गुप्ता अंकल आए थे। वह एक एनिमेटेड फिल्म बनाने वाली कंपनी में ही काम करते हैं। बातों बातों में पिताजी ने गुप्ता जी को बताया, प्रखर और लीना का परीक्षा परिणाम बहुत अच्छा रहा है। इसी खुशी में वह उन्हें एनिमेटेड फिल्म अवतार दिखाने ले जा रहे हैं। पिताजी ने कमरे में आते हुए कहा, अरे वाह प्रखर, अच्छा यह बताओ कि एनिमेटेड फिल्म के बारे में तुम क्या जानते हो? गुप्ता जी ने पूछा। बस इतना ही कि ये फिल्में बहुत अच्छी लगती हैं, प्रखर ने भोलेपन से जवाब दिया। अंकल जी, आप हमें एनिमेटेड फिल्मों के बारे में कुछ बताइए ना। हाँ, जो पूछोगे वही बताऊंगा, गुप्ता जी उत्साहित होकर बोले। अंकल जी, एनिमेटेड फिल्में बनने की शुरुआत कब से हुई? प्रखर ने पूछा। इस बात को लेकर बहुत विवाद है। कुछ लोगों का मानना है कि पहली animated film Charles Henri Renard ने बनाई थी। उन्होंने इसका प्रदर्शन 28 अक्टूबर अठारह को पेरिस में किया था। सन 1906 में जे स्टुअर्ट ब्लेस्टन द्वारा बनाई गई मूक फिल्मों को, मूक यानी जिसमें आवाज़ नहीं होती, मूक फिल्म को भी कुछ लोग पहली एनिमेटेड फिल्म कहते हैं। इस फिल्म का नाम है Humorous Phases of Funny Faces. इस फिल्म में कार्टून चेहरे जीवंत होते दिखाई देते हैं, यानी कार्टून चेहरे ऐसे लगते हैं जीवंत, यानी कि जीवित चेहरे हैं, जैसे हम जैसे चेहरे।
उन्नीस में बनी स्नो वाइट पहली रंगीन एनिमेटेड फ़िल्म है। 1990 के आसपास बनी टॉय स्टोरी पहली पूर्णतः कंप्यूटर निर्मित एनिमेटेड फ़िल्म है। अंकल जी, ये फ़िल्में बनती कैसे हैं? क्या मैं भी एनिमेटेड फ़िल्म बना सकता हूँ? प्रखर ने उत्सुकता से पूछा। उत्सुकता यानी बड़ी उत्सुकता थी, यानी कि उसके अंदर बहुत जिज्ञासा थी पूछने की। इन फ़िल्मों को बनाना इतना भी आसान नहीं है कि हम इसे बच्चों का खेल मान लें। किंतु उचित एवं पर्याप्त ज्ञान तथा विशेषज्ञों के प्रशिक्षण की सहायता से कोई भी एनिमेटेड फ़िल्म बना सकता है। अंकल जी, आप इसके बारे में हमें पूरी जानकारी दीजिए ना, प्रखर ने उत्सुकता दिखाते हुए कहा। लीना भी यह जानने के लिए पूरी तरह उत्सुक नज़र आ रही थी। एनिमेटेड फ़िल्म बनाने के लिए सबसे पहले एक विचार आता है। इसी मुख्य विचार के आधार पर कहानी को विकसित किया जाता है। अब कुछ कहानी बोर्ड तैयार किए जाते हैं, जो एक प्रकार से कहानी का कॉमिक रूप होता है। अब मॉडलिंग विभाग द्वारा थ्री मॉडल बनाए गए जाते हैं तथा सेट की थ्री साज सज्जा की जाती है। अब कहानी की विषय वस्तु के अनुसार पूरा माहौल तैयार करके दृश्यों का निर्माण किया जाता है। इसके बाद कंप्यूटर द्वारा एनिमेशन प्रक्रिया के दौरान पात्रों को गतिमान किया जाता है। गतिमान जैसे पात्र चलने लगते हैं तथा उनके हाव भाव को दर्शाया जाता है। चित्रों को एक के एक साथ रखकर तेज़ी से चला दिए जाते हैं, पर यह गतिशील होने का भ्रम उत्पन्न करते हैं। यानी कि चलते तो चित्र ही हैं, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि ये चल रहे हैं कार्टून। अधिकतर एनिमेशन में 24 से 60 चित्र तक प्रति सेकंड चलाए जाते हैं। अब कहानी को सजीव बनाकर सेट की साज सज्जा तथा आवश्यक वस्तुओं के चित्रों में रंग भर दिए जाते हैं। इसके पश्चात डिजिटल प्रकाश द्वारा चित्रों को और अधिक प्रभावी बनाया जाता है। अंत में फ़ोटो साइंस विभाग द्वारा डिजिटल फ़ोटो फ्रेम बनाए जाते हैं। एक छोटा फ्रेम के निर्माण में छः घंटे का समय लग जाता है। इस प्रकार एनिमेटेड कहानी प्रदर्शित किए जाने के लिए तैयार हो जाती है और इसके पश्चात पात्रों के लिए आवाज़ों की रिकॉर्डिंग की जाती है। और अंकल जी, भारत में एनिमेटेड फ़िल्मों की शुरुआत कब हुई? प्रखर ने पूछा। भारत की पहली animated film Doordarshan film division द्वारा सन 1974 में बनाई गई। इस फ़िल्म का नाम था एक अनेक और एकता। नौवें दशक से इस इन फ़िल्मों के निर्माण में तेज़ी आई। रामायण उन्नीस सौ बयानवे, हनुमान 2005, किट्टू 2006, रिटर्न ऑफ़ हनुमान 2007, दशावतार, अली बाबा चालीस चोर आदि अनेक उत्कृष्ट एनिमेटेड फ़िल्में भारत में ही बनी हैं, गुप्ता जी ने बड़े गर्व से बताया। अरे वाह अंकल जी, आप तो एनिमेटेड फ़िल्मों के चलते फिरते ज्ञान कोश हैं, लीना ने कहा तो सब ठहाका लगाकर हंस पड़े।
तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह मौलिक ज्ञान मिलता है कि हमें जीवन में आगे बढ़ने तथा सफलता पाने के लिए सदा नई नई जानकारियाँ पानी चाहिए। अर्थात हमें हर वो नॉलेज लेनी चाहिए। आप चाहे इसे अपने लिए माने ना माने, लेकिन हर नॉलेज लेने से आप हर फ़ील्ड में अच्छा कर सकते हैं। अधिक से अधिक जानकारियाँ अपने अंदर एकत्रित कीजिए, अपने ज्ञान कोश को बढ़ाइए और अपनी बौद्धिक क्षमता को भी बढ़ाइए। तो उम्मीद करती हूँ ये पाठ आपको अच्छा लगा होगा। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।